यूक्रेन में हुए भारतीय छात्र की मौत पर सरकार के साथ साथ अब गोदी मीडिया Aaj Tak ने भी बेशर्मी की सारी सीमाएँ लांघ डाली है। कल मोदी के चहेते मंत्री यूक्रेन में फंसे बच्चों पर यह कह रहे थे कि जो भी बच्चे यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई करने जाते हैं, ये वो बच्चे हैं जो भारत में नीट नहीं निकाल पाते हैं, इन्हें यहाँ एडमिशन नहीं मिलता है तो विदेशों में मेडिकल की पढ़ाई करने जाते हैं। और आज Aaj Tak का पत्रकार मोदी सरकार की नाकामियों को छापने के चक्कर में ये कह रहा है कि यूक्रेन में जो बच्चा मरा है, यानी जो यूक्रेन में नवीन की कल मौत हुई, वो अपनी गलतियों से मरा है, मोदी सरकार की वजह से नहीं। सरकार तो बहुत अच्छा काम कर रही है। देश का एक बेटा नवीन यूक्रेन में युद्ध की भेंट चढ़ गया, लेकिन गोदी मीडिया एक अलग ही कहानी गढ़ने में जुटी है। Aaj Tak चैनल का एक पत्रकार राजेश पवार इस घटना की जानकारी देते हुए ये कह रहा है कि देखिए, ये बहुत ही दुखद है कि एक भारतीय छात्र की मौत हुई, लेकिन मैं एक चीज स्पष्ट कर देता हूं कि भारतीय दूतावास ने लड़ाई शुरू होने से चार दिन पहले ही, यानी कि एक सप्ताह पहले ही एडवाइजरी जारी कर दी थी कि सभी छात्र या फिर भारतीय नागरिक जिनका यहाँ रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, वो यूक्रेन छोड़ दे। सब कुछ उपलब्ध था, फ्लाइट्स जा रही थी, लेकिन ये छात्र और उनके माता-पिता ने ये तय किया था कि हम यहाँ रहना चाहते हैं, हमारे लिए यहाँ कुछ चीज़ें ज़रूरी है। उन्होंने इस एडवाइजरी को सीरियसली नहीं लिया। इसके आगे गोदी मीडिया के इस पत्रकार ने जो कहा वो आप सुनिए। इसने कहा कि मैंने करीब आठ देशों के लोगों से मुलाकात की है, सबका ये कहना है कि इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन एम्बेसी जो काम कर रही है दूसरे किसी भी देश की सरकार नहीं कर पा रही। इंडियन गवर्नमेंट जिस तरीके से अपने बच्चों को यहाँ से निकाल रही है, उनकी मदद कर रही है, दूसरे देशों की सरकार ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे।
थोड़ी देरी नहीं हुई इस खबर के बाद क्या ये सवाल नहीं उठेंगे?
देखिए, ये बहुत ही दुखद है कि एक भारतीय छात्र की मौत हुई है, लेकिन मैं एक चीज स्पष्ट कर देना चाहता हूं। इंडियन एम्बेसी ने लड़ाई शुरू होने से चार दिन पहले, यानी कि एक हफ्ता पहले एडवाइजरी इशू की थी कि सभी छात्रों और हिंदुस्तानी जिनका यहाँ रहना बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है, कीव छोड़ दें या यूक्रेन छोड़ दें। सब कुछ अवेलेबल था, फ्लाइट्स जा रही थी, एक्स्ट्रा फ्लाइट्स अवेलेबल की गई थी, लेकिन ये छात्र और उनके माता-पिता, इन्होंने फैसला किया कि हम पीछे रहना चाहते हैं, हमारे लिए यहाँ की कुछ चीजें जरूरी हैं। उन्होंने इसको सीरियसली नहीं लिया। और उसके बाद भी मैं आपको यकीन दिला रहा हूं, इस वक्त मैं कम से कम सात आठ देशों के छात्रों से मिल चुका हूं। इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन एम्बेसी जो काम यहाँ कर रही है, ऐसी कोई भी देश की गवर्नमेंट नहीं कर पा रही है अभी तक। वो पूरा प्रयत्न कर रहे हैं। कल एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ट्रेन लगाई गई थी कीव में, ताकि इन छात्रों को बॉर्डर पर ले जा सके, वहाँ से इनको हंगरी, पोलैंड या रोमानिया के रास्ते इंडिया भेजा सके।
मतलब चापलूसी और बेशर्मी दोनों की ही गोदी मीडिया ने हद पार कर डाली है। यूक्रेन में फंसे छात्र लगातार वीडियो बना बना करके सोशल मीडिया के माध्यम से उसे शेयर करके अपनी बात लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, सरकार तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और ये बता रहे हैं जो छात्र संकट में फंसे हैं वो लगातार सरकार के साथ साथ दूतावास पर लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं, मदद ना मिल पाने की बात कर रहे हैं, दूसरे देशों के सभी बच्चे के सुरक्षित निकल जाने और भारतीय छात्रों के फंसे होने की बात बता रहे हैं। लेकिन Aaj Tak का ये पत्रकार अलग ही गाथा गा रहा है। Aaj Tak का ये पत्रकार सरकार के तारीफों में पुल बांधते नहीं थक रहा। वैसे यूक्रेन में फंसे बच्चे ये पहले ही कह चुके थे कि भारत की मीडिया जो भी यहाँ पर आपको खबरें दिखा रही है वो फर्जी है, झूठी है। सरकार हमारे लिए उतना कुछ भी नहीं कर रही जितना इन मीडिया वालों ने दिखाने की कोशिश की, जितना इन चैनलों में दिखाया जा रहा है। ये मीडिया मोदी सरकार को योग्य पुरुष साबित करने के चक्कर में, अपने आकाओं के तारीफों के पुल बांधने के चक्कर में सच्चाई को दबाने की कोशिश कर रहा है। बीते दिन ही आपने एक वीडियो देखा था जो सामने आया था, जिसने Aaj Tak के झूठ की सारी पोल पट्टी खोल कर रख दी थी। Aaj Tak चैनल पर ही एक छात्र ने जैसे ही कैमरे के सामने यूक्रेन के मुद्दे पर अपनी व्यथा बताने की कोशिश की, भारत सरकार को कोसना शुरू किया कि सरकार हमारे लिए कुछ भी नहीं कर रही, वैसे ही चैनल ने उसे बंद कर दिया था और पत्रकार ने उसे सुनने के बजाय उन्हें कैमरे से हटाना शुरू कर दिया था।
बढ़ता जा रहा है और बेलारूस खुलकर मिलिट्री सेंस में इनके पास आ गया।
कोई हेल्प नहीं है आया हेलो तनाव नहीं यहाँ हेल्प नहीं है कोई कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है यहाँ कोई ट्रेन में नहीं बैठा जा रहा।
तो तो ये तनाव ये तनाव देखिए ये लोगों के मन में आ रहा है। तो ठीक ठीक ठीक। Fine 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 let me do my work let me finish my bulletin.
हमको भी कुछ।
और आज इसके बाद एक और पत्रकार का सफेद झूठ सामने आया, जहां वो सरकार को सही ठहराने, उनके नाकामियों पर पर्दा डालने की कोशिश में उन तमाम छात्रों को आज गलत ठहराने की कोशिश कर रहा है जो यूक्रेन में फंसे हैं और सरकार से मदद मांग रहे हैं, सरकार पर लगातार लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं। Bureau report, the VPN TV.